नमस्कार, जय हिंद स्टूडेंट्स। O level जनवरी 23 में ऑब्जेक्टिव पेपर हो रहा है, जैसा कि आप सभी को पता है, और आप लोगों को इसके क्वेश्चंस जो कि पहले हम लोगों के सब्जेक्टिव में आते थे 60 नंबर्स के, अब वो सारे 100 नंबर्स के ऑब्जेक्टिव होंगे। इसके साथ साथ इसका 100 नंबर का प्रैक्टिकल भी होगा। अब हम लोग इस कोर्स को ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंगली प्रिपेयर कर रहे हैं। कोर्स को नए सीक्वेंस से और आसान क्रैश कोर्स के फॉर्म में देखने के लिए हमारे एप्लीकेशन के ICE ACADEMY वाले python कोर्स पर ज़रूर जाइए। ऐप इंस्टॉल करने के बाद नीचे स्टोर सेक्शन पे जाइए और स्टोर सेक्शन में आपको कंटेंट में एक नया फोल्डर मिलेगा, python लाइव क्रैश कोर्स। ये उन लोगों के लिए स्पेशली बनाया गया है जिनके पास टाइम की शॉर्टेज रहती है और वो बहुत ही कम समय में python जैसे कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज को फिनिश करना चाहते हैं। हम लोग लिंक सीक्वेंस में इसमें क्लासेस अपडेट कर रहे हैं, आप लोग इसको ज़रूर चेकआउट करिए। आज का टॉपिक है बुलियन। बुलियन वर्ड का मतलब सिर्फ सिंपल सा है। बुलियन में दो ही शब्द होते हैं, दो ही वैल्यूज होती हैं, एक होती है ट्रू वैल्यूज और एक होती है फॉल्स। अगर कभी भी आपको in programming you often need to know if an expression is true और फॉल्स। कभी भी कोई प्रोग्रामिंग में आपको कोई भी एक्सप्रेशन आए, अगर वो एक्सप्रेशन सही है तो ट्रू और एक्सप्रेशन गलत है तो फॉल्स, बस दो ही आउटपुट आएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप लोग इस चीज़ का प्रिंट आउट निकालें, अब अगर आप खुद ही देखिए प्रिंट 10 is greater than 9, क्या ये कंडीशन सही है? अगर ये कंडीशन सही है तो आपके स्क्रीन पर आ जाएगा ट्रू, अगर ये कंडीशन गलत है तो आ जाएगा फॉल्स। बस सिर्फ दो ही आउटपुट होते हैं बुलियंस में। तो जैसा कि आप लोगों को अभी भी मैंने बताया कि मैंने यहाँ प्रिंट ब्रैकेट में 10 is greater than 9 लिखा तो ऑटोमेटिकली इसने बता दिया कि ये ट्रू है। और अगर मैं इसी चीज़ को यहाँ पर लिखूं इस बार इक्वल टू 9, तो आपको दिखा दिया कि ये जो आपने स्टेटमेंट लिखा है ये फॉल्स है। तो बुलियन का एक सिंपल सा मतलब होता है ट्रू या फॉल्स, बस स्टेटमेंट को ट्रू और फॉल्स जस्टिफाई करता है। अगले टॉपिक पे आते हैं बच्चों। अगला टॉपिक है python में ऑपरेटर्स। ये दी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत, इससे इस बार काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जनरेट हुए, तो आप लोग इसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इसमें आउटपुट क्या आया, इस तरह के क्वेश्चंस आपको बहुत सारे मिलेंगे। तो python में ऑपरेटर्स कई सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है। Operators are used to perform operations on variables and values. तो बहुत सारे जो अलग-अलग आप ए बी सी वेरिएबल्स लेंगे, उनकी जो वैल्यूज होगी उन पर काम करता है। एक एग्जाम्पल के लिए जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ये प्लस नाम का एक ऑपरेटर है और इसका मतलब होता है दो अलग-अलग वैल्यूज को ऐड करना, तो ये ऑपरेटर हो गया। अब हमारे पास python में पढ़ने को है असाइनमेंट ऑपरेटर, साथ ही साथ हमारे पास है Arithmetic operators, comparison operator, logical operator, bitwise operator, ये सारा आपके सिलेबस में है। तो अभी के जो पिछले वीडियोस आपने फिनिश किए उस पर हम लोगों ने ये वाला पोर्शन पूरा ख़त्म किया, जिसमें मैंने आपको स्ट्रिंग, स्लाइसिंग, इंडेक्सिंग, साथ ही साथ फ्लोट, इंटीजर, कॉम्प्लेक्स, ये सभी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी, और वो भी बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट फॉर्म में। अब हम लोग बढ़ रहे हैं अगले उसमें, जिसमें हमें ऑपरेटर्स पढ़ना है, जिसके अंतर्गत आपको arithmetic, relative, logical, bitwise, ये सारे ऑपरेटर्स मिलने वाले हैं। चलिए देखते हैं ऑपरेटर कैसे काम करते हैं। तो ऑपरेटर में हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहले अर्थमेटिक ऑपरेटर्स पे। अर्थमेटिक का मतलब ही होता है जो बेसिक अर्थमेटिक गणना कर सके, बेसिक अर्थमेटिक कैलकुलेशन कर सके मैथमेटिकल। जैसे ये वाला साइन जो देख रहे हैं ये एडिशन के लिए है, जिसमें x प्लस वाई दिया गया है। ये सब्सट्रैक्शन के लिए है। ये एस्ट्रिक जो लिखा हुआ है ये मल्टीप्लिकेशन के लिए है। ये सिंपल सा डिवाइड करने के लिए है। ये जो परसेंटेज साइन है इसे मॉडुलस कहते हैं, जो कि दो नंबरों का रिमाइंडर निकालेगा। ये एक्सपोनेंशियल के लिए है और ये फ्लोर डिवीजन के लिए है। मैं आप लोगों को इसको एक ही बार में साइन करके दिखाता हूँ। इसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं एक फाइल जनरेट कर लेता हूँ और उसी फाइल में एक ही फाइल के अंदर ये सारी चीज़ें हम लोग मैच करा लेंगे या सारी चीज़ों की हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे। तो मैं यहाँ फाइल न्यू पे गया और मैंने यहाँ पर x की वैल्यू 15 दे दी और y की वैल्यू मैंने 2 दे दी और यहीं पे मैंने लिख दिया प्रिंट करो x प्लस वाई। ठीक, तो इस तरीके से हो गया। यहाँ y की वैल्यू इक्वल टू 2 कर दी। इस फाइल को मैं सेव कर देता हूँ, आप लोग भी बिल्कुल ऐसे ही करिएगा, सेव कर लीजिए और इसी में हम सारे परफॉर्म करेंगे। मैंने इसका नाम ही दे दिया ऑपरेटर। अब इसको मैं रन करा देता हूँ, रन कर दिया मॉड्यूल और पीछे आपको आउटपुट में आंसर दिखाई देगा कि इसका आउटपुट का आंसर कितना आ गया है। तो स्टूडेंट सिंपल प्लस ऑपरेटर का आपने जैसे ही देखा कि मैंने x की वैल्यू 5 और y की वैल्यू 3 लिखी और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने प्लस ऑपरेटर का यूज़ किया, एडिशन ऑपरेटर का, और सिंपल इसमें हमारा एडिशन आ गया। अब मैं इसी के अंदर मल्टीपल ऑपरेटर्स आपको एक साथ करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ ये मैंने प्लस लिख रखा है, इसी के नीचे मैंने यहाँ पर माइनस भी कर दिया, इसी में मल्टीप्लाई भी कर देंगे, डिवाइड भी कर देंगे, सारे एक ही साथ क्वेश्चन कर लेंगे। तो इससे बेनिफिट क्या होगा, आपको एक ही क्वेश्चन में सारे के सारे अर्थमेटिक ऑपरेटर्स यूज करने आ जाएंगे। तो बहुत ही सिंपल है, आप लोग भी बिल्कुल इसी तरीके से ही आप लोग अपने सिस्टम पे भी करके देखिएगा। मैंने आप लोगों को बच्चों एक एंड्रॉयड का ही एक तरीके से कह सकते हैं, सॉरी एंड्रॉयड नहीं, python का ही एक ऐप बताया है पाइथरॉइड नाम से। अगर आप लोगों ने डिटेल देखा होगा तो आप लोगों को उस ऐप को अपने फ़ोन पे भी इंस्टॉल करके हम लोग यूज़ कर पाएंगे। तो लीजिए मैंने ये सारे डाल दिए यहाँ पर और कंट्रोल एस से सेव करके अब मैं रन कराता हूँ तो आपको दिखाई दे रहा होगा सभी के आउटपुट्स यहाँ पर आ गए। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि हमें ये नहीं पता चल रहा कि कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है क्या है। तो उसके लिए मैं एक सिंपल सा तरीका ये कर देता हूँ कि इसके ब्रैकेट्स में जहाँ प्रिंट आउट हम लोग कर रहे हैं या प्रिंट निकाल रहे हैं, इसी के पास में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डबल इन्वर्टेड कॉमा में स्ट्रिंग भी कि ये एडिशन है, ठीक इस तरीके से, और यहाँ कॉमा लगा दिया। अब मैं देखिए रन कराऊंगा तो ये ऑटोमेटिकली हमारे यहाँ एडिशन इक्वल टू एट ऐसा लिख कर दिखाएगा। तो ये चीज़ कांस्टेंट के रूप में वो दिखा देगा कि ये क्या है। जैसे यहाँ पर मैंने डाल दिया कि ये अब जो है सब्सट्रैक्शन है, फिर मैंने यहाँ पे लिख दिया कि ये जो है अगला वाला ये डिवीजन है, और इस वाले को मैंने आपको बताया था कि ये जो है परसेंटेज साइन तो है लेकिन इसे हम लोग कहते हैं मॉडुलस, ये मॉडुलस है। उसी के साथ साथ ये वाला जो पार्ट है ये आपको डबल एस्ट्रिक जो दिख रहा है इसको हम लोग कहते हैं एक्सपोनेंट है, ये एक्सपोनेंट। और लास्ट में ये जो डबल स्लैश दिखा है इसको हम लोग python की लैंग्वेज में कहते हैं फ्लोर डिवीजन है। अब मैं इसको सेव करके रन कराता हूँ तो आपको बड़े आराम से सारा कुछ दिखेगा। यहाँ मैंने कॉमा लगाने सभी में भूल गया हूँ, इसीलिए ये एरर दिखा रहा है। लीजिए मैंने यहाँ कॉमा लगा दिया। अब मैं आउटपुट दिखाता हूँ आपको और देखिए हमारा आउटपुट आ गया है। तो आपको बड़े आराम से समझ आ रहा होगा कि अब कौन सी चीज़ क्या है। जैसे कि आपको ये दिख गया कि पाँच और तीन आठ हो गया, दोनों को सब्ट्रैक्ट भी कर दिया गया। ये डिवीजन है, पॉइंट्स में डिवाइड कर दिया गया है। मॉडुलस का मतलब रिमाइंडर वैल्यू होती है, ये रिमाइंडर आ गया। ये टू दी पावर दिखाता है तो फाइव की पावर थ्री हो गया वन ट्वेंटी फाइव। और फ्लोर डिवीजन ये दिखाता है, फ्लोर का मतलब होता है बिना पॉइंट्स के। तो इस तरीके से हम लोगों का ये अर्थमेटिक ऑपरेशंस क्लियर हो गया। तो I think आप लोगों को ये बहुत आसानी से समझ आ गया होगा अर्थमेटिक ऑपरेशंस। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में फिनिश करेंगे असाइनमेंट और आगे के ऑपरेशंस। आपको क्लासेस कैसी लग रही हैं बच्चों ज़रूर कमेंट सेक्शंस पे बताइएगा। और अगर आपको इन क्लासेस को पूरा का पूरा सिस्टमैटिक देखना है तो हमारे एप्लीकेशन या यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट पे जाकर भी देख सकते हैं। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इसकी प्लेलिस्ट में चले जाइए जो python की प्लेलिस्ट है, और python की प्लेलिस्ट में थोड़ा सा नीचे ड्रैग करिएगा और सबसे लास्ट में जब आप देखेंगे तो सारे वीडियोस यहाँ पर क्रैश कोर्सेज के जो वीडियोस आप पढ़ रहे हैं सिस्टमैटिक आपको दिखाई देंगे। Wish you best of luck, keep watching, goodbye.